आज हम बात करेंगे धातुओं के रासायनिक गुणों पर। ये धातुओं के जो रासायनिक गुण हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्लास टेंथ और अन्य कक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी है। तो इसमें पहला गुण मैं आपके साथ चर्चा कर रहा हूँ, ऑक्सीजन से क्रिया। तो धातुएँ क्या होती है कि ऑक्सीजन से क्रिया करके, जैसे देखिए यहाँ पर ये मैग्नीशियम रिबिन है और इसको ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या किया गया, जलाया गया, तो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाया। देखिए यहाँ पर तो धातुएँ ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या करती है, धात्विक ऑक्साइड बनाती है। Twice M G plus O two, twice M G O, देखिए दो एम जी है और ऑक्सीजन है ओ टू है, तो ये आप बैलेंस कीजिए तो एम जी ओ बन गया और दो यहाँ पर लिख दिया आपने। तो मैग्नीशियम धातु ने ऑक्सीजन से क्रिया की और मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाया। तो ये जो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना है, तो धातुएँ ऑक्सीजन से जब भी क्रिया करती है तो याद रखिएगा कि अलग-अलग धातुओं का नेचर क्या होता है, अलग-अलग होता है, मतलब वो अलग-अलग ताप पर क्रियाएं करती है। और जो भी उत्पाद बनता है उनका अगर आप जलीय विलयन बनाएं, जैसे मैग्नीशियम ऑक्साइड इसमें थोड़ा सा पानी मिला दें और लाल लिटमस को इसमें डुबाएं तो उसको वो नीला कर देगा। तो लाल लिटमस को नीला कौन करता है, क्षार करता है। मतलब ये कौन सा ऑक्साइड है, क्षारीय ऑक्साइड है। तो धातुएँ जब भी ऑक्सीजन से क्रिया करती है तो क्षारीय ऑक्साइड बनाती है। इसका एक बढ़िया उदाहरण कि जो कमरे के ताप पर ही क्रिया कर लेने वाली धातु है उसका लेते हैं तो वो है सोडियम। सोडियम जो है वो ऑक्सीजन से कमरे के ताप पर क्रिया करके सोडियम ऑक्साइड बनाती है। तो ये आपका रूम टेम्परेचर के ऊपर ही ये पॉसिबल हो जाता है। चलिए दूसरा गुण देखते हैं हम। हमें कम से कम पांच गुण तैयार इसके करना चाहिए। दूसरा जो हमारा महत्वपूर्ण गुण है उस पर हम अभी थोड़ी देर से बात करेंगे। तीसरा हमारा गुण है क्लोरीन से क्रिया। क्लोरीन से क्रिया करने पर क्या होगा कि धातुएं जब क्लोरीन से क्रिया करती है तो देखिए ट्वाइज एन ए, ये सोडियम धातु और ये क्लोरीन सी एल टू और ये twice N A C L, sodium और क्लोरीन से जो है वो सोडियम क्लोराइड का बनना। तो ये जो कुछ बना है सोडियम क्लोराइड जो बन रहा है, तो हम कह रहे हैं ये आयनिक क्लोराइड है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि आयनिक क्लोराइड बना है। ये एन ए प्लस और सी एल माइनस जो है वो आयंस होते हैं, हमें पता है जब बनते हैं। तो ये सोडियम क्लोराइड जो हमारा बना है तो ये धा ये सोडियम धातु की क्लोरीन से क्रिया करने पर क्या बना, सोडियम क्लोराइड बना, जिसको हम आयनिक क्लोराइड भी कहते हैं। तो धातुएं जब भी क्लोरीन से क्रिया करेगी तो क्या बनाएगी, आयनिक क्लोराइड बनाएगी। चलिए मैं अभी जो बात कर रहा था उस पर कर लेते हैं कि एक गुण मैंने कहा था कि वो दो नंबर कौन सा है, तो हाइड्रोजन से क्रिया। तो सामान्यतः धातुएं हाइड्रोजन से क्रिया नहीं करती, आप बता सकते हैं। लेकिन जो कुछ धातुएं हैं जैसे सोडियम है, पोटेशियम, कैल्शियम या मैग्नीशियम है, वो हाइड्रोजन से कुछ खास परिस्थितियों में क्रिया करती है। जैसे हीटेड सोडियम पर अगर हाइड्रोजन गैस पास करेंगे तो वो क्रिया कर लेगी, लेकिन सामान्यतः धातुएं हाइड्रोजन से क्रिया नहीं करती है और क्लोरीन से क्रिया करने पर आयनिक क्लोराइड बनाती है। तीन गुण हो गए। आगे बढ़ें। अगला है तनु अम्लों के साथ क्रिया। धातुएं जब भी तनु अम्लों से क्रिया करेगी तो वो धात्विक लवण बनाती है। ठीक है, अब वो जो तनु अम्लों से क्रिया करने पर क्या बनता है, धात्विक लवण बनता है और हाइड्रोजन गैस निकलती है। तो जो भी धातु होगी वो जब भी अम्ल से क्रिया करेगी तो धातु के संगत लवण बनेगा। जैसे यहाँ सोडियम है तो सोडियम के संगत लवण होगा सोडियम क्लोराइड, है ना। तो twice N A plus twice H C L twice N A C L plus H two. देखिए दो एन ए और दो सी एल, ये दो एन ए सी एल बन गया और टू एच है तो यहाँ एच टू हो गया, मतलब हाइड्रोजन गैस निकल गई। तो ये धात्विक लवण बनकर हाइड्रोजन गैस निकली है। तो ये तनु अम्लों से हमारी क्रिया हो गई। तो पहली हमने ली थी ऑक्सीजन से क्रिया, दूसरी हमने ली हाइड्रोजन से क्रिया, तीसरी हमने ली क्लोरीन से क्रिया और चौथी हमने ली तनु अम्लों से क्रिया। अगला और देखते हैं, फिर हम ले लेते हैं जल से क्रिया। तो हमारी पांच क्रियाएं पूरी हो जाएगी। तो धातुएं जब भी जल से क्रिया करेगी, जैसे यहाँ पानी से इसने सोडियम ने क्रिया की तो ट्वाइज एन ए, सोडियम का सूत्र आपका जो है वो एन ए है प्रतीक, तो ट्वाइज एन ए प्लस, और जल के लिए एच टू ओ लिखते हैं तो ट्वाइज एच टू ओ, है ना, ये बैलेंस करने के लिए लगाया है। तो यहाँ देखिए हाइड्रोजन गैस बनी है आपकी और यहाँ पर ये धात्विक हाइड्रोक्साइड बना है। तो जो भी धातु आपने ली है उसका हाइड्रोक्साइड बनता है। तो यहाँ सोडियम ली तो ये सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा और हाइड्रोजन गैस निकली। ये जो पूरी प्रोसेस है ये जो संपन्न हुई है ये ठंडे पानी या गर्म पानी में बनी हुई है। या तो यहाँ ठंडा पानी ले लीजिएगा, गर्म पानी, लेकिन अगर आपने यहाँ भाप ले ली तो फिर सीधे यहाँ पर क्या होगा, ये धात्विक ऑक्साइड बन जाएगा, फिर ये हाइड्रोक्साइड नहीं बनेगा, ठीक है ना। तो ये सीधे ऑक्साइड बनने पर चला जाएगा, है ना, तो ये हाइड्रोक्साइड नहीं बनेगा उस समय। तो यहाँ भी ध्यान रखिएगा कि ये जो जल लिया है या तो ये ठंडा या गर्म है, परंतु ये भाप नहीं है, स्टीम नहीं है, ठीक है ना। तो ये हमने सीख लिया कि ये पांच तरह की रिएक्शन सीखी। मैं इसको समरी कर देता हूँ जरा एक पल में आपके लिए, बहुत सरल बनाकर, कि धातुएं जो है वो ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या करती है, क्षारीय ऑक्साइड बनाती है, ठीक है। तो धातुओं ने ऑक्सीजन से क्रिया की, four N A plus O two twice N A two O. देखिए मैं सारे एग्जाम्पल्स जो यहाँ लूँगा ना वो सोडियम से ही लूँगा, ठीक है। तो four N A plus O two twice N A two O, ताकि आपको ये रहे कि मेरे को आपको केवल सोडियम और ऑक्सीजन ही लिखना रहेगा। तो ये एन ए और ये ओ टू, तो ये हर बार आप एन ए लिख लेना और बाद में जहाँ यहाँ पर ऑक्सीजन हो तो ओ टू लिख लेना, क्लोरीन हो तो सी एल टू लिख लेना, जल हो तो एच टू ओ लिख देना, ठीक है ना। तो ये मैं ये सोचकर आपके साथ में इस पर काम कर रहा हूँ। तो क्षारीय ऑक्साइड बनाई, हाइड्रोजन से क्रिया करने पर सामान्यतः धातुएं हाइड्रोजन से क्रिया नहीं करती है। तीसरा हमने कहा था कि ये जब क्लोरीन से क्रिया करती है तो वो आयनिक क्लोराइड बनाती है, तो twice N A plus C L two twice N A C L. देखिए मैंने कहा था मैं सब एन ए से ही बना दूंगा आपका, सोडियम से। फिर ये धातुएं जब तनु अम्लों से क्रिया करती है, देखिए फिर ट्वाइज एन ए और अम्ल में एच सी एल ले लीजिए, ये twice N A C L plus H two. और आखिरी भी वही बता रहा हूँ मैं कि अगर जल से क्रिया हो तब भी आप एन ए ले लीजिए plus twice H two twice N A O H plus H two. तो इस तरीके से ये भी एक अंदाज है आपका कि आप सब जगह सोडियम को लेकर जब ऑक्सीजन से क्रिया हो तो ओ टू लिख दीजिए, क्लोरीन में सी एल टू लिख दीजिए, तनु अम्लों में एच सी एल लिख दीजिए और जल में एच टू ओ लिख दीजिए। और फिर उससे क्रिया करने के बाद में ध्यान रखिएगा कि तनु अम्ल और जल से क्रिया करने पर हाइड्रोजन निकलती है और क्लोरीन से क्रिया करने पर आयनिक क्लोराइड सीधे सीधे बन जाएगा। यहाँ भी ये सीधे सीधे बन रहा है और यहाँ ध्यान दो जगह रखिएगा हाइड्रोजन निकलती है और हाइड्रोजन से सामान्यतः धातुएं क्रिया नहीं करती। तो इस तरीके से आप इनके रासायनिक गुणों को बता सकते हैं। धन्यवाद।